RSS याने राश्ट्री स्वहम सेवक संग पर मदपदेश हाई कोट की इंदौर खंड पीट की ओर से कुछ ऐसी टिपड़ियां की गई हैं जिसको लेकर लगातार चर्चाएं चल रही हैं RSS याने राश्ट्री स्वहम सेवक संग पर मदपदेश हाई कोट की इंदौर खंड पीट की ओर से कुछ ऐसी टिपड़ियां की गई हैं जिसको लेकर लगातार चर्चाएं चल रही हैं और इस वक्त हमारे साथ सीनियर अड़ोकेट सुप्रीम कोट के कॉंग्रेस के रास्वासानसद विवेक तनखा जी हैं और उनसे हम बातचीत करेंगे सर कोट ने जो टुपणी की की जो फैसला गलत था या अपनी गलती सुधारने में सरकार को पांच दशक से ज्यादा का वक्त लग गया और आरसेस को एक तरह से उसकी देश सेवा को हाई कोट ने माना है अपने फैसले में अठारा परणों का ये फैसला दिया है जाहर सी वात है आपने भी फैसला देखा होगा सर आपका क्या रियक्शन है कि दिखें मेरा रियाक्शन नहीं है besteht कुठेश की जो वकीनों या जो चानून विद्ध और है कि जो होता है उसके दो इस केस में कोड को चाहती तो दो लाइन में इस केस को खतम कर सकती थी क्योंकि यह जो बैन था यह कोड नहीं रद किया था यह सरकार ने विड्रॉ किया था तो एक प्रकार से पेटिशन इन फ्रक्शुस हो गी थी कोड ने जो अबिटर डिक्ता दिया है यह कोड की अपनी व्यक्तिकत व्यू है यह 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 रेशो डेसेडंट डाई नहीं है इससे कोई बाद नहीं है ना इससे कोई देश के न्याला इसको अप्लाई कर सकते हैं तो एक तो जेनरली स्पेशली ऐसे मैंटर में नहीं देना चाहिए जहां पर दो व्यू हो सकते हैं क्योंकि जो यह विड्रॉव हुआ है यह भी जब्राइब ने किया पचास साल नहीं लगे हैं यह भी जब्राइब की गवर्वर्ण ने किया सरकार ने किया है अभी तक कि जित्ती सरकारे थी इंक्लूडिंग अटल वहरी बाचपई, देवी गोंडा, गुजराल, हम अपनी कॉंग्रेस की तो बात ही नहीं कर रहे हैं, वो तो अथी, उन्हों नहीं भी इन सर्कलों को विड्रॉण नहीं किया था, बाचपई जी नहीं नहीं किया था, उसका कारण था, अगर आप चाहत लाइन स्लम में जाओ, यूनिवर्स्टी में जाओ, कॉलिज में जाओ, स्कून में जाओ, अस्पताल जाओ, कौन अपती करता है, कोई भी आपते नहीं करेगा, बिकोज ये नॉन पुलिटिकल ऑग्डिजेशन होती हैं, मगर आप बीजे पी, कॉंग्रेस, समाजबादी, टीमसी, जो भी पार्ट, डीम के, एडीम के, जित्ती पार्टीज हैं, इनके कारक्रमों में एक साज़की करमचारी नहीं जा सकता, ये बादत, एक बंदन है, ये बंदन को आपने, सरकार ने खतम कर दिया, RSS के कॉंटेक्स्ट में, तो RSS को अब खुद बताना पड़ेगा कि हमारा बीजेपी से कोई संपर्ग है के नहीं है, और बीजेपी से अगर RSS का संपर्ग है, तो ये निर्ना गलत है, सरकार का, क्योंकि एक प्रकार से फिर आप उस सरस्था को रेकिगनिशन दे रहे हो, जिसका पॉलिटिकल संपर्ग है, RSS से एक पब्लिक एफिडिवेट आप एक्सपेक्ट करें, देना चाहिए उनको, आचा क्योंकि ये बात यहां खतम नहीं होगी, मुझे पता है, मैं तो दो चुनाओं लड़ चुका हूं, आप लोग तो सब दर्शक हो चुनाओं के, क्या पूरी RSS, BJP की तरफ से मेरे अगे चुनाओं लड़ रही थी कि न दूल नागरिकता होती है, डूल सिटिशन्शिप, वैसे डूल पॉस्चरिंग अलाउड नहीं है, कानून में, पॉस्चर एक होना चाहिए, कि आप राजदेतिक हो, कि नहीं हो, अगर RSS का राजदेतिक कनेक्शन है, तो यह सिंट्रल गर्मेंट का इंडिन गलत है, अगर R वास्तिवक्ता नहीं है, जो देश के सामने, आप 140 करोण लोग इसे पूछ दीजे, वो वास्तिवक्ता जानते है, इधर सर, हाई कोड के इस जज्जमेंट या जो किंद सरकार ने प्रतीबंद हटाने का फैसला लिया, इसको क्या चैलेंज किया जा सकता है, क्या आप लोग विचार कर रहा है, आप से कोई संपर्क में, ने, हाई कोड के फैसले को चैलेंज तो कोई करने की ज़र्बत ही नहीं है, वो तो नया इदीशों की विक्तिगत टिपड़ी है, यह है कोई सुप्रीम कोड जाएगा, तो कह सकता है कि इस टिपड़ी को आप एक्स्पैंज करि कि RSS को खुल के सामदे आना पड़ेगा, और बताना पड़ेगा कि उसका कैरेक्टर क्या है, कॉंग्रेस इस रास्ते पर आगे बढ़ सकती है, देखे ऐसा कोई निर्दे नहीं हुआ है, और यह खाली कॉंग्रेस की बात नहीं है, यह देश की परंपराओं और कानून और यही सम्विधान में लिखा है, यही कानून में लिखा है, और कोई भी कोष हो, कोई भी केचेरी हो, वो इससे दूर भग नी सकती है। और यह बातें सब के बीच में आएंगी, उठेंगी, क्योंकि मैंने देखा एक चर्चा का विशह था यह, क्या सरकार को ऐसा करना था, जो हाई कोट का जो ऑबिटर है, उसको खाली प्ले अप किया गया है, जानके उठाया गया है, क्योंकि सरकार उस ऑबिटर के पीछे दूसरा, मैंने तो परसो पार्लेमेंट में बोला है, हम लोग को बड़ी चिंता बढ़ गई है, जुडिश्री में, और हम इस पूरे महकमे में, कि जजिस रेटायर्मेंट के बाद पुलिटिकल पार्टी जॉइन कर लेते हैं, चाहे वो कॉंग्रिस हो या बीजेपी हो, अ एक जजों को भी खुद सोचना चाहिए, कि उनको राजनीती से दूर रहना चाहिए, उसी में उनकी रक्षा है, सुरक्षा है, और इजजत है, और सम्मान है। लेना देना नहीं है, और इस मामले पर खुल कर अपनी राय व्यक्त कर रहा है। कैमरमन सती सराधे के साथ विजेन रपांडे, आई बीसी टॉनिफो, जबनते।